हेलो एवरीवन, तो दोस्तों आज हम आपके लिए बिल्कुल नए तरीके की फुली फुली मिस्सी रोटी और ढाबे या रेस्टोरेंट से ज़्यादा अच्छी dal makhani कैसे बनानी है इसकी रेसिपी लेकर आए हैं। इसे बनाने के लिए आपको बिल्कुल घर की कुछ ही सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए फिर इस नई रेसिपी को देख लेते हैं। तो dal makhani बनाने के लिए दोस्तों मैंने यहाँ पर लिया है राजमा, उड़द की दाल और चना दाल। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने जो दालें ली है, जो राजमा लिया है, उसे लगभग सात से आठ घंटे भिगो कर रखा था ताकि ये जल्दी से पक जाए, क्योंकि होटल या रेस्टोरेंट में इसे कई घंटे तक पका कर बनाते हैं, लेकिन हम आज ये क्विक कर रहे हैं। तो मैंने इन सभी चीज़ों को कुकर में डाला है और साथ ही डाल देंगे पानी, और इसका फ्लेवर कई गुना बढ़ाने के लिए डालेंगे दो छोटे टुकड़े दालचीनी के, एक काली इलायची, साथ ही तीन हमने लौंग डाली है और दो हरी इलायची डालेंगे। इसका फ्लेवर बहुत अमेजिंग आता है दाल के अंदर। साथ ही दोस्तों ऐड करेंगे इसमें हम तेज़पत्ता। तो दो से तीन छोटे टुकड़े मतलब टूटे हुए मैंने तेज़पत्ता डाला है और यहाँ पर थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसका ढक्कन लगाकर हमें इसे अच्छे से पकाना है। तो जब तक ये पक रहा है तब तक हम यहाँ पर एक और तैयारी करेंगे जिससे दाल दस गुना टेस्टी बनेगी। तो मैंने यहाँ पर पाँच से छः काली मिर्च ली है, तीन से चार लौंग डालेंगे, एक हमने ली है छोटी सी इलायची, बस छोटी सी काली इलायची ही लेनी है, और एक बिल्कुल छोटा टुकड़ा हमने दालचीनी का लिया है। इसे हमें थोड़ा सा कूट लेना है, इसे मोटा मोटा कूटना है क्योंकि इसे हमें तड़के में यूज़ करना है। चलिए अब दाल को देख लेते हैं। मैंने इसे काफ़ी देर तक पकाने के लिए रखा था धीमी आंच पर। तो ये देखिए दोस्तों अब ये अच्छे से पक चुकी है और इसमें से जो मसाले हैं ना उसे निकाल लेना है, क्योंकि इसका बहुत ही टेस्टी अरोमा इस दाल के अंदर आ चुका है। तो यहाँ पर मैंने ये मसाले अलग कर लिए हैं और दाल और राजमा भी अच्छे से पक चुके हैं। दोस्तों अब हमें इसे थोड़ा सा मैश कर लेना है, क्योंकि dal makhani बहुत ही क्रीमी, बहुत स्मूथ होती है। अच्छे से मैश करने के बाद हम अब इसका तड़का बनाएंगे। तो कढ़ाई में मैंने लिया है दोस्तों वन टेबल स्पून ऑयल और टू टीस्पून हमें लेना है देसी घी, क्योंकि घी का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है दाल के अंदर। अब डालेंगे इसमें वन टीस्पून ज़ीरा और हाफ टी स्पून डालेंगे कूटा हुआ मसाला जो हमने अभी कूट कर रखा है। दोस्तों ये मसाला जैसे ही हम तड़के में डालते हैं ना तो बहुत अच्छा अरोमा आता है। अब डालेंगे एक प्याज जिसे मैंने फाइन चॉप कट किया है, साथ ही डालेंगे अदरक। अदरक को या तो आप बारीक काट लें या फिर कद्दूकस कर लें, लेकिन एक बड़ा टुकड़ा हमें अदरक का डालना है और इसे अच्छे से थोड़ा ब्राउन होने तक फ्राई करना है।
अब डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर। तो मैंने वन टीस्पून लाल मिर्च डाली है, वन टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे, थोड़ी सी डालेंगे हम हल्दी पाउडर। और मैंने दो टमाटर को ना पीस लिया है, पीस कर इसका पेस्ट बनाकर डालिए और इसे अच्छे से भून लीजिए। यहाँ पर टमाटर का मॉइस्चर ड्राई होने तक और ऑयल सेपरेट होने तक हमें इसे भूनना है। जैसे ये भून जाएगा ना, तब हमें इसमें ऐड करना है दूध। जी हाँ दोस्तों, कई बार घर में क्रीम या मलाई नहीं होती है तो आप इसमें आधा कप दूध डालेंगे, तब भी आपकी दाल मखनी बहुत ही क्रीमी और बहुत ही रिच बनेगी। दूध डालकर अच्छे से मिक्स कर लीजिए और फिर इसमें हमें उबली हुई दाल डालनी है। दोस्तों अब यहाँ पर देखिए, जैसे हम दाल डालेंगे ना, इसे अच्छे से मिक्स करना है और फिर इसे अच्छे से पकाना है, क्योंकि दाल जितनी धीमी आंच पर पकती है ना, उतनी ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। इसीलिए होटल या रेस्टोरेंट में इसे कई घंटे पकाया जाता है। इसे ढककर हम पंद्रह मिनट के लिए धीमी आंच पर रखेंगे और पंद्रह मिनट के बाद दोस्तों इस दाल का फ्लेवर और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे थोड़ा और क्रीमी बनाने के लिए हम इसे फिर से इसे मैश करेंगे। तो जैसे हम इसे थोड़ा मैश करेंगे ना, तो राजमे का, चना दाल का और जो उड़द की दाल का जो फ्लेवर है इसमें शानदार आ जाएगा और जो दाल है वो और भी ज़्यादा थोड़ी थिक और क्रीमी हो जाएगी। तो दोस्तों ये जो हमारी दाल है ना, अभी कंप्लीट नहीं हुई है, क्योंकि हमें अब इसमें थोड़ा सा तड़का लगाना है। तो दोस्तों अब तड़के के लिए हमें इसमें एक बड़ा चम्मच बटर डालना है, तीन से चार हरी मिर्च स्लिट करके डालना है। इसका फ्लेवर बहुत शानदार आता है। और गैस बंद करने के बाद हमें कसूरी मेथी डालना है और इस तड़के को हमें दाल मखनी के ऊपर डालना है। इससे दाल मखनी बहुत शानदार लगेगी। और इस तरीके से आप ये दाल मखनी बनाएंगे ना, तो होटल रेस्टोरेंट को कभी भी याद नहीं करेंगे। बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, बहुत ही कम सामान से बनती है और दोस्तों फटाफट बनकर तैयार होती है। जैसे हम इसे निकाल रहे हैं सर्विंग प्लेट में, आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा क्रीमी लग रही है। दोस्तों दाल मखनी हो गई है तैयार। इसके ऊपर हमें थोड़ा सा हरा धनिया, बटर और क्रीम से इसे गार्निश करना है। और दोस्तों इसके साथ आज हम बनाएंगे बहुत ही डिफरेंट टाइप की Missi roti. तो Missi roti बनाने के लिए दोस्तों मैंने यहाँ पर लिया है तीन बड़े कप गेहूं का आटा। इसमें आधा कप डालेंगे बेसन, जिसे हम चने का आटा भी कहते हैं। थोड़ी सी डालेंगे हल्दी पाउडर, एक चम्मच मैंने हरी मिर्च को दरदरा पीस लिया है, वो डाला है। एक चम्मच डालेंगे हम कसूरी मेथी, साथ ही डालेंगे हरा धनिया बारीक कटा हुआ। और यहाँ पर वन फोर टीस्पून मैंने काली मिर्च का पाउडर लिया है और एक चम्मच हमें अजवाइन लेना है, जिसे रब करके डालना है, इससे इसकी खुशबू बढ़ जाती है। साथ ही डालेंगे नमक हमारे स्वाद अनुसार और दो चम्मच डालेंगे तेल। इससे जो हमारी Missi roti है ना, बहुत ही सॉफ्ट बनेगी और टेस्टी भी लगेगी। तो चलिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी लगाना है, मतलब पानी डालना है और ये आटा लगा लेना है। दोस्तों इसमें बेसन मिला हुआ है, इसके लिए थोड़ा हाथों पे चिपकेगा, लेकिन कोई नहीं, हमें इसमें थोड़ा सा तेल लगाना है और इसे सेट करना है। तेल लगाने से यह हाथों पे चिपकेगा नहीं और अच्छे से ये सेट भी हो जाएगा। तो दोस्तों ये हमारी Missi roti का आटा लग चुका है, लेकिन आज हम इसमें स्टफिंग डालेंगे, जिसके लिए हमें लेना है उबले हुए आलू। तो मैंने दो आलू को उबालकर कद्दूकस कर लिया है। इसमें एक छोटी प्याज डालेंगे बारीक काट कर, साथ ही एक चम्मच चाट मसाला डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक डालकर हमें इसे मिक्स कर लेना है। आज की Missi roti बिल्कुल डिफरेंट, बिल्कुल nilu's kitchen स्टाइल में बन रही है, जो बहुत अच्छी लगेगी। तो आटा और स्टफिंग तैयार है दोस्तों। चलिए अब ये रोटी बनाते हैं। तो मैंने यहाँ पर ये आटा ले लिया है, जिसका एक बॉल ले लिया है। इसे थोड़ा सा बेल कर इसके बीच में हमें आलू की स्टफिंग रखनी है। स्टफिंग थोड़ी ज़्यादा रखेंगे ना तो स्वाद बहुत अच्छा आएगा। और इसमें थोड़ा सा सूखा आटा डालकर इसे पैक करना है, जैसे हम कचौड़ी को पैक करते हैं। और अब दोस्तों इसके ऊपर हमें थोड़ी सी धनिया और काले तिल लगाने हैं, जिससे ये जो Missi roti है ना बहुत ज़्यादा सुंदर लगेगी और तिल का क्रंच बहुत अच्छा आएगा। तो ये देखिए हमने इसे चिपका दिया है। अब इस पर थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और इसकी मीडियम साइज़ की रोटी बनाएंगे। आप इसकी छोटी-छोटी या फिर बड़ी-बड़ी रोटियां भी बना सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड है। और बेल लेने के बाद चलिए इसे सेक लेते हैं। सेकने के लिए आप आयरन का, नॉनस्टिक का कोई भी तवा ले सकते हैं। अलटते पलटते आप इस पर तेल लगाइए और फिर देखिए किस तरीके से ये गुब्बारे की तरह फूलने लगती है। हमने जो इसमें आलू डाला है ना दोस्तों, इससे ये काफ़ी फुले फुले बनेंगी और आपने आज से पहले ऐसी फुली फुली मिस्सी रोटी कभी नहीं देखी होगी। तो सिर्फ nilu's kitchen पे ही मिलेगा। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमेशा रखिए ताकि आपको हर दिन की नई रेसिपी सबसे पहले मिले। ये देखिए दोस्तों, जैसे ही हमने इस पर तेल डालकर इसे सेका, ये देखिए कितनी शानदार तरीके से ये फूलने लगी है। और आपने कई वीडियोस देखे होंगे Missi roti की, लेकिन ये रेसिपी आपको ढूंढने पर भी नहीं मिलेगी। बस nilu's kitchen पर आइए और रोज़ नई रेसिपीज़ लेकर जाइए। तो ये हमारी Missi roti बनकर तैयार हो चुकी है, जो बहुत ही अलग है लेकिन बहुत ज़्यादा टेस्टी है।
और इसे हम परोसेंगे हमारे dal makhani के साथ। तो इस नई रेसिपी के लिए दोस्तों दस हज़ार लाइक्स तो बनते हैं, तो इस वीडियो को अच्छे से और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों ये रोटी आपको मैं तोड़कर दिखाती हूँ, आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा सॉफ्ट है और इसके अंदर आलू की स्टफिंग आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा भरी भरी है। यकीन मानिए ये Missi roti बहुत टेस्टी लगती है इस दाल के साथ। तो आज की ये नई रेसिपी आपको कैसे लगी मुझे कमेंट में बताना ना भूलिएगा। अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिए और ऑल का बटन दबाइए ताकि रोज़ नई रेसिपी आपको मिलती रहेगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।